नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel YMW Solution पे। तो दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे कि कैसे आप Parle Agro कंपनी का distributorship लेके एक अपना अच्छा बिजनेस बिल्डअप कर सकते हैं और बहुत ही कम इन्वेस्टमेंट में आप स्टार्ट करके बहुत ही अच्छा फ़ायदा भी कमा सकते हैं। तो फ्रेंड, आज इस वीडियो में मैंने पूरे डिटेल में आपको बताया कि अगर आपको Parle Agro का distributorship लेना है तो उसके लिए आपको कितना इन्वेस्टमेंट करना होता है, कितना प्रॉफिट मिलता है, किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लगते हैं और आप कैसे इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, ये सारी चीज़ इस वीडियो में मैंने बताया है। तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखें ताकि आपको सारी जानकारी मिल सके। और फ्रेंड्स, अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जाके सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इसी तरह के वीडियो यहाँ पर टाइम टू टाइम मिलते रहते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं Parle Agro कंपनी के बारे में। तो फ्रेंड्स, Parle Agro कंपनी एक इंडियन प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है जिसका फाउंडेशन 1984 में हुआ है और हेडक्वार्टर मुंबई में है। और ये company different different beverages product का मैन्युफैक्चरिंग करती है और इस कंपनी के अंदर बहुत सारे नामी ब्रांड है जैसे कि Frooti, Appy, Appy Fizz, Bailey, Fyow, ढीशुम, ओके, ये सभी जो है आप जितना भी आप देखते हैं मार्केट में सारा जो है Parle Agro कंपनी का है। और Parle Agro इंडिया का लार्जेस्ट बेवरेजेस कंपनी है। तो अगर आप Parle Agro का distributorship लेंगे तो इन सभी प्रोडक्ट को आपको डिस्ट्रीब्यूट करना होता है। तो चलिए फ्रेंड्स, हम लोग बात कर लेते हैं कि अगर आपको Parle Agro का distributorship लेना है तो उसके लिए आपका बेसिक रिक्वायरमेंट क्या होता है। तो फ्रेंड, जो भी distributorship के लिए अप्लाई कर रहे हैं उसका जो है मिनिमम एज 21 इयर्स होना चाहिए। उसके साथ साथ उनके पास कोई एग्जिस्टिंग बिजनेस होना चाहिए distributorship का। ये इसलिए क्योंकि उनके पास कुछ नॉलेज होना चाहिए कि distributorship बिजनेस को कैसे रन करते हैं, कैसे मैनेज करते हैं। इन सभी का अगर नॉलेज रहेगा तो वो अपने बिजनेस को अच्छे से रन कर पाएंगे, अच्छे से मैनेज कर पाएंगे और कम समय में उसमें जल्दी से जल्द सक्सेस कर पाएंगे। और फ्रेंड्स, उसके साथ साथ यहाँ पर प्रॉपर इन्वेस्टमेंट होना चाहिए, प्रॉपर स्पेस होना चाहिए। उसके साथ साथ यहाँ पर एक व्हीकल की जरूरत पड़ती है जो कि रिटेलिंग का काम जिससे किया जाएगा। तो चलिए अब हम लोग बात कर लेते हैं कि अगर आपको Parle Agro का distributorship लेना है तो उसके लिए आपका इन्वेस्टमेंट कितना लगता है। तो फ्रेंड, ये इन्वेस्टमेंट जो है टोटली आप पे डिपेंड करेगा कि आप कितने बड़े लेवल पे डिस्ट्रीब्यूटर बनना चाहते हो और आप कितने बड़े एरिया में डिस्ट्रीब्यूट करते हो और कितना ज़्यादा से ज़्यादा आपके एरिया में Parle Agro का प्रोडक्ट का खपत है। तो उसके हिसाब से जो है आपको यहाँ पर स्टॉक रखना होता है। उसके बाद जो है यहाँ पर आपका शॉप कॉस्ट लगता है। तो शॉप जो है आपका रेंट पे भी हो सकता है या फिर आपका खुद का हो सकता है। तो रेंट पे अगर लेंगे तो ये रेंट जो है आपका लोकेशन पे डिपेंड करेगा कि आप, आप किस लोकेशन पे अपना शॉप ले रहे हैं, उसके हिसाब से जो है यहाँ पर आपको रेंट लगता है। उसके साथ साथ यहाँ पर आपके पास एक व्हीकल होना चाहिए जिससे कि रिटेलिंग का काम होगा। उसके साथ साथ यहाँ पर आपको स्टाफ रखने होंगे, कम से कम 3 से 4 स्टाफ रखने होंगे जो कि आपका रिटेलिंग का काम करेगा, मार्केटिंग में डिस्ट्रीब्यूशन का काम करेगा। फिर उसके बाद यहाँ पर आपको 5 टू 6 लाख का इनिशियल स्टॉक परचेस करना होता है कंपनी की तरफ से।
तो फ्रेंड अगर आपके पास एट टू नाइन लाख के आसपास इन्वेस्टमेंट है तो आप आसानी से parle agro का distributorship लेके एक अपना अच्छा बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं और बहुत ही कम समय में अच्छा बिजनेस बिल्डअप करके अच्छा से अच्छा फ़ायदा भी कमा सकते हैं। Then चलिए उसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं कि अगर आपको parle agro का distributorship लेना है तो उसके लिए आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट का जरूरत पड़ता है। तो फ्रेंड यहाँ पर आपके पर्सनल डॉक्यूमेंट में आपका Aadhaar card, PAN card, voter ID card, उसके साथ साथ यहाँ पर एड्रेस प्रूफ में आपको अपना राशन कार्ड, इलेक्ट्रिसिटी बिल देना पड़ता है। उसके साथ साथ यहाँ पर आपके पास फोटोग्राफ होना चाहिए, ईमेल आईडी होना चाहिए, फ़ोन नंबर होना चाहिए, आपका करंट अकाउंट होना चाहिए। उसके साथ साथ यहाँ पर दो ब्लैंक चेक सबमिट करना होता है कंपनी को। उसके साथ साथ यहाँ पर आपके पास जीएसटी नंबर होना चाहिए, ट्रेड लाइसेंस होना चाहिए। उसके साथ साथ यहाँ पर कंपनी के द्वारा आईटीआर एनुअल रिटर्न भी मांगा जा सकता है। उसके साथ साथ यहाँ पर आपके पास फूड लाइसेंस का भी जरूरत पड़ सकता है। और फ्रेंड्स यहाँ पर लास्टली आपको प्रॉपर्टी डॉक्यूमेंट सबमिट करना होता है। जो आपका शॉप होगा वो अगर आपने रेंट पे लिया है तो आपको रेंट एग्रीमेंट सबमिट करना होता है। उसके साथ साथ यहाँ पर एक एनओसी सबमिट करना होता है। तो फ्रेंड अगर आपके पास ये सभी डॉक्यूमेंट्स है then आप आसानी से एलिजिबल हो सकते हो parle agro का distributorship लेने के लिए। Then चलिए उसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं कि अगर आप parle agro का distributorship लेते हैं तो उसमें आपको कितना प्रॉफिट्स एंड मार्जिन मिलता है। तो फ्रेंड मैं आपको बता दूं यहाँ पर profits and margin totally depend करता है आपके सेल पे कि आप कितना ज़्यादा से ज़्यादा सेल कर पा रहे हो, इसके प्रोडक्ट को कितना ज़्यादा से ज़्यादा सेल दे पा रहे हो कंपनी को। तो आप जितना ज़्यादा से ज़्यादा सेल दोगे उतना ज़्यादा से ज़्यादा आप इसमें कमा पाओगे। और कंपनी का कुछ टारगेट होता है, अगर उन सभी टारगेट को आप हिट कर देते हो तो उसके साथ साथ कंपनी और भी आपको एक्साइटिंग ऑफर्स और भी बहुत सारे स्कीम्स वगैरह आपको देती है, प्रोवाइड कराती है, जिससे कि आप और भी ज़्यादा से ज़्यादा इसमें कमा पाएंगे। तो फ्रेंड मैं यहाँ पर आपको रफ आइडिया बता देता हूँ कि ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव परसेंट के आसपास यहाँ पर प्रॉफिट्स एंड मार्जिन रहता है। लेकिन फ्रेंड्स अगर आपको प्रॉफिट्स एंड मार्जिन के बारे में ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आपको डायरेक्टली कंपनी के सेल्स एग्जीक्यूटिव से बात करना होगा। वैसे आप जब भी distributorship लेंगे तो वो आपको सारा चीज़ इन सभी के बारे में बता देते हैं कि कितना आपको प्रॉफिट्स एंड मार्जिन मिलता है। Then चलिए फ्रेंड्स अब हम लोग लास्टली बात कर लेते हैं कि अगर आपको parle agro का distributorship के लिए अप्लाई करना है तो आप कैसे ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिल जाएगा, आप डायरेक्टली उस पर क्लिक करके इस पेज पे आप डायरेक्टली आ सकते हैं। तो देख सकते हैं फ्रेंड यहाँ पर आपको डायरेक्टली एक फॉर्म फिलअप करने के लिए भी दे रहा है, तो आप इस फॉर्म को भी फिल करके आप डायरेक्टली कंपनी से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, अपना क्वेरी सबमिट करा सकते हैं। लेकिन फ्रेंड्स मैं आपको बताऊंगा कि इस फॉर्म के थ्रू जो है जल्दी आपको रिस्पॉन्स नहीं मिलेगा। आपको जो है इस मेल एड्रेस पर आपको ईमेल करना होगा। इस मेल एड्रेस पे जैसे ही आप ईमेल करेंगे विद इन टू डेज़ के अंदर अंदर जो है कंपनी की तरफ से आपको रिस्पांस आ जाता है। और उसके साथ साथ वहाँ पर जो है आपके एरिया मैनेजर का नंबर भी मेंशन होता है, तो आप डायरेक्टली उनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड अगर आपको नहीं पता है कि क्या मेल करना है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं वहाँ पर आपको रिप्लाई कर दूंगा और ये भी बता दूंगा कि क्या आपको मेल करना है। उसके साथ साथ फ्रेंड अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना ना भूले और मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। और चलिए आज के लिए इस वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे फिर अगले वीडियो में कुछ इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। अभी के लिए जय हिंद।